Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। ADMISSION NOTIFICATION आ गई है National Institution of Rural Development and Panchayati Raj की। यहाँ पर आपको दो कोर्सेज प्रोवाइड की जा रही है, एक जो है दो साल का है, एक एक साल का है। और यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं जो आपका two year full time course है उसमें बोला गया है post graduation and diploma management rural management आपको प्रोवाइड करेंगे, और वन ईयर वाला कोर्स जो है उसमें post graduation diploma in rural development आपको प्रोवाइड करेंगे। एक तरह से देखा जाए तो मैनेजमेंट की कोर्स है जहाँ पर आपके स्किल्स को इन्हांस करते हैं, जहां पर आपको जो है रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के बारे में बताया जाता है, कैसे यहां पर जो है अच्छे से आप डेवलप कर सकते हैं। बहुत सारी जानकारी आपको यहां पर दी जाती है, प्रैक्टिकल नॉलेज आपको प्रोवाइड की जाती है। और यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं आपको एक फोकस करके चला जाता है कि डेवलपमेंट हम कैसे करें रूरल डेवलपमेंट की। तो एक अच्छा कोर्स है, जॉब सिक्योरिटी यहाँ पर होती है, काफ़ी चांसेस अपॉर्चुनिटी है आगे भी इसकी। तो यहाँ पर जो है अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया, अप्लाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। बात करेंगे कोर्स डिटेल्स के बारे में, कौन एलिजिबल है कौन एलिजिबल नहीं है, प्रोसेस क्या है, कैसे फॉर्म फिलअप करनी है, सब कुछ आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप कोर्स जान ले। पहला जो कोर्स था यहाँ पर PG in diploma management rural management, ठीक है, तो उसका जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर एलिजिबल कौन से कैंडिडेट है। मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके चाहिए एग्रीगेट, और जो है ग्रेजुएशन या इक्विवेलेंट आपके पास कोई भी डिग्री है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए S T S C and P W candidates अगर आप है तो फाइव परसेंट कम, उसमें भी एलिजिबल आप होंगे। सिलेक्शन जो होगा, कैसे यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है आपका, आपको जो है मैनेजमेंट की एग्जाम यहाँ पर जो होती है CAT, MAT, सैट एग्जामिनेशन या GMAT एग्जामिनेशन जो होता है वो आपको यहाँ पर देना होगा, तभी आप जाकर एलिजिबल हो पाएंगे। और यहाँ पर बोला गया है स्टूडेंट who are final year graduation अगर आपकी कंप्लीट हो रही है फिफ्टीन जून तक तो यहाँ पर जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। बोला गया है एलिजिबिलिटी यहाँ पर four PGDRM, तो इसकी बात करें तो बोला गया है सेम बात है, यहाँ पर फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए और फोर्टी फाइव मार्क्स मार्क्स आपके S C S T candidate है या आप पी डब्ल्यू कैंडिडेट है तो आपकी जो है फोर्टी फाइव मार्क्स में भी यहाँ पर जो है काम बन जाएगी। बोला गया है student who are in final year, same बात है आपको बता दी गई है। पर इसका सिलेक्शन जो है क्राइटेरिया अगर आप देखें तो बोला गया है कि सबसे पहले हम आपको सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपके मार्क्स के बेसिस पे, यानी शॉर्ट लिस्ट कर देंगे मार्क्स के बेसिस पे। फिर जो है यहाँ पर आपका ग्रुप डिस्कशन कराया जाएगा, फिर उसमें जो है मेरिट बनी कि उसके बेसिस पे आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, फिर आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। तो आपको जान लेना है टू ईयर कोर्स जो है उस पर आपका सिलेक्शन होगा मैनेजमेंट की एग्जामिनेशन के बेसिस पे, और सेकंड वाले पे आपके मार्क्स के बेसिस पे। रिजर्वेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है, अगर आप देखें तो फॉलो किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल को, जहाँ आप देखेंगे S T S C O B C non creamy layer E W S और कोई पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से बिलोंग करता है तो प्रोवाइड की जाएगी उसे यहाँ पर रिजर्वेशन। और यहाँ पर देखिए आपको जो है स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर जो है आपको मेरिट स्कॉलरशिप देखने को मिलता है, यानी मार्क्स के बेसिस पे स्कॉलरशिप मिलेगा। कोई अच्छा स्टूडेंट है या अच्छे मार्क्स है और इकोनॉमिक कंडीशन अच्छे नहीं है तो बिल्कुल आपको स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस होंगे। साथ में यहाँ पर जो है अगर कोई स्टूडेंट यहाँ बिलोंग करता है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से तो यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप मिलेगी किसके तरफ से, नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल जो कि शिलोंग में है वो आपको प्रोवाइड करेगी स्कॉलरशिप।
बात करें कैसे अप्लाई करना है फॉर्म को, क्या क्या प्रोसीजर से गुजरना होता है, तो सबसे पहले गया, बोला गया है ऑफिशियल साइट पे आपको लिंक मिल जाएगी और जो है लिंक मैं पिन कर दूंगा, कमेंट में भी चेक कर लीजिएगा। वहाँ पर जो है क्लिक करना है, जाना है और फॉर्म फिलअप करना है आपको ऑनलाइन। और फॉर्म फिलअप करते वक्त आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी है और जो है वो इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, जैसे registration application number four of any of the management admission test, SAT MAT CAT, जो भी आप एग्जामिनेशन दे रहे हैं, GMAT एग्जामिनेशन दे रहे हैं, उसकी जो है यहाँ पर रहनी चाहिए। और सिर्फ ये जो है टू ईयर कोर्स के लिए है, आप याद रखेंगे, उस पर जो है आपको registration number, application number provide करना होगा। फिर बोला गया है वैलिड एक्टिव जो है ईमेल आईडी आपकी चाहिए, ईमेल आईडी आप दे देंगे, वहीं पर सारे इन्फॉर्मेशन आते हैं, ठीक है। तो काफ़ी लोग गलत दे देते हैं, तो ऐसा मत कीजिएगा। वैलिड मोबाइल नंबर जो है आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा, वैलिड फ़ोन नंबर आप दे दीजिएगा। फिर बोला गया है जब application form फिलअप करेंगे तो फोर हंड्रेड रुपीज़ आपके पास होने चाहिए। ओपन कैटेगरी यानी अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो फोर हंड्रेड रुपीज़ होने चाहिए। अगर ओबीसी कैटेगरी से अदर बैकवर्ड कास्ट, उसमें भी फोर हंड्रेड आपको पे करना पड़ेगा admission form फी। और टू हंड्रेड रुपीज़ है S T S C P W D candidates है तो टू हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा, ऑनलाइन ही पेमेंट होगी आपकी। यहाँ पर जो है application form फिलअप कर लेंगे, फिर पेमेंट करना होता है। डेट की बात करें तो यहाँ पर जो है लास्ट डेट आप देख सकते हैं, यहाँ पर 10 तारीख चौथा महीना 2022 जो है डेट आप देख लीजिए। यहाँ पर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल तक जो है आपको टाइम दिया गया है। अप्रैल जो है आप फॉर्म फिलअप कर लेंगे, एक्सटेंड करने के चांसेस कम होते हैं, तो कोशिश कीजिएगा यहाँ उससे पहले फॉर्म फिलअप कर लेने की। यही जो है सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ प्रोवाइड की गई है। इससे रिगार्डिंग कुछ भी update आती है तो जो है ज़रूर बताऊँगा। कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, इनसे आप जानना चाहते हो तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको प्रोवाइड की गई है, आप इन्हें मेल कर सकते हैं या फ़ोन डायरेक्टली कर सकते हैं। एक्टिव रहती है, अच्छी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। होप आपको समझ में आ गया हो। Thanks for watching, best of luck.